आप Karpuri Thakur के साथ काम करते थे। क्या काम करते थे?
हाँ मैं मैं उनका निजी सचिव था पार्टी ये दौर था सेवेंटी टू।
कौन सा दौर था ये?
Karpuri Thakur एक बार छपरा गए। छपरा में उसके पहले मैं सोशलिस्ट पार्टी का ऑफिस सेक्रेटरी था। तो ऑफिस सेक्रेटरी के रूप में मैं बढ़िया काम करता था। मेरी हैंडराइटिंग अच्छी थी, लिखावट अच्छी थी। मैंने मैट्रिक फर्स्ट डिवीज़न से पास किया था तिरसठ में। उस समय पढ़ाई लिखाई होती थी तो बीए बाद में बीए पास किया। खैर तो मेरी रिपोर्ट ज़िले, ज़िलों से जो रिपोर्ट आती थी सोशलिस्ट पार्टी को प्रादेशिक दफ्तर में, सबसे अच्छी रिपोर्ट मेरी ही होती थी। और मेरा स्वभाव भी लोगों को पसंद था। मैं थोड़ा सॉफ्ट रहा, जबकि मैं दबंग जाति से आता हूँ, लेकिन फिर भी कोई दबंग जाति से आया हुआ व्यक्ति सॉफ्ट हो जाए तो उसको लोग ज़्यादा पसंद करने लगते हैं।
अच्छा।
तो <clears throat> तो Karpuri Thakur को भी मेरे बारे में खबर मिलती रही तो छपरा गए और उन्होंने मुझसे कहा कि क्या आप मेरे निज, मेरा निजी सचिव रहना पसंद करेंगे?
कितनी उम्र थी आपकी तब?
बहत्तर, मेरा जन्म पैंतालीस में हुआ था तो बहत्तर में मैं सत्ताईस साल का हुआ। तो मैंने कहा कि ये तो खुशी की बात है लेकिन मैं अभी कुछ महीनों तक नहीं आ पाऊँगा। तो बहत्तर में जब चुनाव उनाव हो गया तो मैं आ गया। एक साल तक उनके साथ रहा, लेकिन मेरा अनुभव ठीक नहीं रहा। इसलिए गड़बड़ कुछ नहीं था।
क्या गड़बड़ था?
कर्पूरी जी जैसा ऑनेस्ट आदमी तो मिलना मुश्किल है।
हम्म।
आ, लेकिन जिस सोच को लेके मैं आया था समाजवादी आंदोलन में कि हम लोग गांव-गांव झोला लेके घूमेंगे, लोगों को जागृत करेंगे, समाजवादी विचारों से लैस करेंगे और समाजवादी सरकार बनेगी कभी, उसके कारण ये सोच के आए थे।
हम्म।
लेकिन कर्पूरी जी तो एक ख़ास तरह की एक जो विधायक का काम होता है उसके लिए पैरवी करना, उसके लिए चिट्ठी लिखना, तो चिट्ठी कोई पैसे लेके नहीं लिखते थे, कोई भ्रष्टाचार उनमें नहीं था, छू तक नहीं था। लेकिन ये तो न, मेरे लिए नॉन प्रोडक्टिव काम था। मैं
ये सिफारिशें सचिवालय का चक्कर।
हाँ, चूँकि मेरी हैंडराइटिंग अच्छी थी, कर्पूरी जी को टाइपिस्ट अवेलेबल नहीं था, उतना पैसा उनके पास नहीं था। मैं वर्कर था जो भोजन पर और सौ रुपया महीने पर काम कर सकता था, तो और सॉफ्ट नेचर का था, तो मैं उनके लिए बहुत अनुकूल था। लेकिन मेरे लिए तो नॉन प्रोडक्टिव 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 काम था। तो मैंने सोचा एक साल एक साल रहा उनके साथ और मैं वहाँ से धीरे से खसक खिसक गया।
ऐसे कैसे खिसक जाने दिया उन्होंने?
ऐसे ही खिसक गया भाई, एक वन फाइन मॉर्निंग मैं निकल गया। वो तो पटना में ज़्यादा रहते नहीं थे, दौरे पर रहते थे।
हाँ।
तो मैं अपना सामान वामान थोड़ा सा सामान था उठा के मैं चला गया। राजनीति प्रसाद एक राज्यसभा का मेंबर हुआ था, वो मेरा मित्र है।
तो उससे उन्होंने कहा, कर्पूरी जी ने कहा कि राजनीति जी अपने मित्र से पूछ, पूछिएगा कि मुझसे क्या कसूर हो गया कि वो मुझको छोड़ के चले गए। <laughs> तो मैं क्या बताता उनको क्या कसूर हो गया। तो मैं उसके बाद पत्रकारिता में ज़्यादा ध्यान देने लगा और कर्पूरी जी से एक पत्रकार के रूप में संबंध रहा।
Karpuri Thakur के उभार को Surendra Kishore जी एक एक जो लोहिया की पूरी पॉलिटिक्स थी, पिछड़ों को संगठित करो, है ना, वो जो नारे लगते थे संसोपा की यही पुकार, पिछड़े और जिसकी जितनी हिस्सेदारी वगैरह सब, तो Karpuri Thakur को उसका पहला नायक माना जाता है। लेकिन वो जो कुछ कुछ समय के लिए सरकारें चली तो उस दौरान की जो पॉलिटिकल वर्नरेबिलिटी थी उसके बारे में भी बात की जाती है। एक पॉलिटिशियन के तौर पे क्या प्लस माइनस थे Karpuri Thakur के?
देखिए, Karpuri Thakur जिस पद पर रहे उस पद को उन्होंने भ्रष्टाचार से मुक्त रखा, लेकिन उनकी जो सरकार थी उस सरकार में भ्रष्ट लोग थे, उस पर उनका कोई कंट्रोल नहीं था और कंट्रोल करते तो सरकार गिर जाती। Karpuri Thakur का तर्क था कि मैं जो बड़ा काम करना चाहता हूँ उसके लिए इस सरकार को चलते रहना ज़रूरी है।
जैसे पिछड़ों के लिए आरक्षण।
हाँ, पिछड़ों के लिए आरक्षण तो पार्टी की नीति थी, तो उसके अनुसार उन्होंने पिछड़ों के लिए आरक्षण किया, तो उससे समाज में क्लैश हुआ। लेकिन Karpuri Thakur ने, Karpuri Thakur खुद उस क्लैश में शामिल नहीं हुए। लालू से और Karpuri Thakur का यही अंतर है। लालू के ज़माने में भी आरक्षण हुआ और समाज में आपस में दुराव हुआ, क्लैश हुआ, संघर्ष हुआ, तो Lalu Yadav खुद पार्टी बन गए और मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने सवर्णों के खिलाफ अभियान चलाया। सवर्णों ने Lalu Yadav को गाली गलौज किया, बीपी सिंह को गाली गलौज किया, उसका जवाब डट के दिया Lalu Yadav ने। Karpuri Thakur को भी अठहत्तर में जब आरक्षण लागू हुआ तो सवर्णों ने बहुत गालियाँ दी, लेकिन Karpuri Thakur ने एक गाली का भी जवाब नहीं दिया। ये शालीनता उस व्यक्ति में रही। तो लेकिन एक लूज पूछ सरकार वो चला रहे थे। यदि मेरा मानना है कि यदि वो रिस्क लेते कि जैसे भ्रष्टाचार, मैं मानता हूँ कि इस देश की और राज्य की सबसे सबसे बड़ी समस्या है और भ्रष्टाचार की समस्या से ही सारी सम, अन्य समस्याएं पैदा होती हैं। भ्रष्टाचार पर यदि जीरो टॉलरेंस करते तो उनकी सरकार गिर के भी आ जाती, लौट आती। जैसे लोहिया जी कहते थे, लोहिया जी ने जो सरकार बनवाई सिक्सटी सेवन में कई राज्यों में, तो लोहिया जी ने कहा था कि बिजली की तरह कौंध जाओ और सूरज की तरह स्थायी हो जाओ। लोहिया के नारा था, बिजली की तरह कौंधने वाला कार्यक्रम लागू कर दो, उसके बाद तुम सूरज की तरह स्थायी हो जाओगे। लेकिन ये लोग डर के मारे कि सरकार गिर जाएगी, ये कार्यक्रम लागू नहीं करते हैं, बिजली की तरह कौंधने वाले वाला कार्यक्रम। तो इसलिए कर्पूरी जी बेचारे ढीली ढाले सरकार चलाते रहे। लेकिन आज इस राज्य में Karpuri Thakur की जितनी इज्जत है उतनी मुझे नहीं लगता है कि किसी और नेता की इज्जत है, श्री बाबू को छोड़ के और राजेंद्र बाबू को छोड़ के।